हेलो दोस्तों कैसे हूँ आप में आगे हूँ और एक नए वीडियो के साथ तो आज शुड़ी मैं आपको एक रॉयल पास का मिशन एक्स्प्लेइन करूंगा तो एक रॉयल पास का मिशन है 75 आर्पी पॉइंट्स के लिए कम्प्लीट 20 क्विक ड्रॉज इन दी चियर पार्क तो मैं आपको सबसे इजी तरीका बताऊँगा इस मिशन को कम्प्लीट करने का जिससे आपके मिशन एक मिशन के अंदर ही कम्प्लीट हो जाएगा तो आप बस इस वीडियो को पुरा अंतक देखते रहें तो आप देख सकत के बटन के उपर क्लिक कर देते हैं तो जैसे हम चियर पार्क के अंदर आ जाते हैं तो आपको इसे प्लेयर्स दिखाए देंगे तो आपको उनके पास जाना है और उनके उपर क्लिक करना है फिर यहां नीचे आपको क्विक ड्रॉ का यह ओप्शन दिखाई लगा तो आपक उसके उपर क्लिक करना है फिर यहाँ वो पुछे का choose the type of quick draw तो आपको second वाला कर देना है random assault rifle जिससे आपका जल्दी हो जाएगा फिर आपको quick draw के उपर क्लिक करना है फिर जैसे ही सामने वाला accept कर लेता है request फिर आपनी match start हो जाएगी तो आप देख सकते हैं उसने accept कर ली है और अभी अपनी match start होगे तो आपको बस खेलना है और एक round खेलने के लिए आपको play another round के उपर क्लिक करना है या फिर अगर सामने वाला बंदा आपको request भेजे तो आपको यह ऐसे दिखाई देगा challenge due for a quick draw तो आपको बस इसके उपर क्लिक करना है फिर second match start हो जाएगी तो आपको बस इसी करते रहनी एक match hardly 3 या 4 second में ही खतम हो जाती आप देख सकते हो तो आपको इसी करते रहना है total आपको 20 बार इसे करना है तो आपी मैं फिर से उसके पास जाता हूँ उसके उपर click करता हूँ और quick draw पे click करके select करता हूँ तो उसने अभी accept कर ली है आप देख सकते हो तो आपी timer जैसे 0 हो जाएगा match फिर से start हो जाएगी तो इसे आपको quick draw matches दोस्तो complete करने है टोटल आप 20 कर लो एक ही बंदे के साथ फिर आपका mission complete हो जाएगा पर ये बंदा चला गया ये बहुत बार हार चुका मेरे से तो इसने सिधा exit कर दी तो कोई बात नहीं मैं आपको दिखा देता हूँ exit करके कि आपना कितना count हो आ है और नहीं जाता तो मेरा 20 हो जाता तो कोई बात नहीं तो दोस्ते इसी बहुत सारी वीडियोज देखने के लिए अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो आप चैनल को subscribe कर दे और बेडियोजी भी all पर set कर दे और बाकी की भी missions के पर मेने वीडियोज बनाए है तो आप वीडियो सेक्शन के अंदर उन वीडियोज को भी चेक आउट करना तो मिलता हूँ अगली वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग